ओम स्री गनेश शैनम दोस्तो एश्प्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्टिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 सितंबर सनिवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेडिया आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए शनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आप के लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो यदि आप वेवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेश के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यहें आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। आवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको क्याम्याभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तों साथ इसाथ कोई प्रत्यासित आये या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आये का अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी कतीविदी में जो आपके उद्येस से का इस्पस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके दिमाख में हैं और इसके लिए जरूर रिशर्च करें अपने आसपास के लोगों से मिलें और अपने वरिष्ट को प्रभाबित करने के लिए सब्दों की अपनी निपुनता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय हैं आपके साथ ही और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पहचानेंगे दोस्तों रचनात्मक कारों कि प्रिती आज आपका रुजान बढ़ेगा इस अवसर का आप लाब उठाएं और नए तरीके से काम करने का मौका हाथ से ना जाने दे अपनी रचनात्मक्ता से अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं अपनी कारे चमता से दूसरों को आज आप प्रभावित करेंगे कार घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरेलू विकास संभव है अन्यता परिसानिया बढ़ सकती हैं अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर परिवार के सदस्यों पर भरोसा करें किसी अन्य व्यक्ति पर भरोसा ना करें अनावशक परिसानिया उत्पन हो सकत हैं जिसकी वज़े से घर में बिखराव का माहूल हो सकता है इसलिए घर परिवार में आपसी समंजस बनाए रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुसा करते हुए किसी भी कार्ड़े को करें अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पूर्ण प्रियास करते हुए माता-पिता से संबंद मधूर बनाए रखने का प्रियास करें ऐसे व्यक्ति के पास जाएं जिसे जरूत हैं जैसे आपके भाई-बेहन माता-पिता या पडोसी उन्हें सांते प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलो पर ध्यान केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आप से कई मांगी रख सकते हैं इससे आपका अधिकतर समय मल्टी टास्किंग में व्यत्तित होगा बस वही करते रहें जो आप कर रहें हैं और आ अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर रहा हैं आपको बेचेन करेगा दोस्तो कार रभार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे इसलिए किरोध की आज अधिकता रहेगी नकारात्मक विचारों से दूर रहें और अधिकारियों से वाद विवाद करने से बचें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली हैं दोस्तो आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरासी भी बात बड़ी हो सकती है और उसका प्रभाब आपके प्रेम जीवन में नकारत्मक रूप से आ सकता है आपकी प्रेम पाने की भी आज मुराद पूरी होगी और ऐसे व्यक्ति आपके जीवन में आएगा जो आपको एक प्रेतम के रूप में प्यार देगा और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तो आज का दिन आ आज आपका वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवेशाय के गतिविद्यां सफल होंगी और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी प्रॉपर्टी और सेयर बजार में निवेश करना नाबदायक रहेगा अनावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी जिस किसी यात्रा पर जाने के भी योग बनेंगे तोट का चैरी से सम्बंदित कोई अच्छी खुसकबरी आज आपको प्राप्त हो सकती है साथी साथ जो लोग सरकारी छित्र में नौकरी करते हैं उन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का शुक मिल सकता है आपकी कायदा होगा आपको अपने कामों के लिए श्वैम पर ही निर्बन होना होगा ना कि दूसरों पर साथी साथ बेरोजगारों को भी रोजगार के ने अफसर आज प्राप्त होंगे वैपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन अनावस्षक खर्च की भी अधिकता रहेगी शावधन रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आज आपको किसी तरह के स्वास्त से संबंदित गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है इसलिए किसी भी तरह की स्वास्त संबंदित समस्यां उत साथ इसाथ अपने स्वास्ट को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोज़ाना योग करें, वहयाम करें, स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशह सुपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इस नान आदी से निरवत्र होने के बाद पीपल के वरक्ष में सूत के साथ धागे लपेट कर शात वार परिक्रमा करें और फिर पीपल के वरक्ष की पूजा करें और शाति साथ ओम शानशनेश्चिराये नमहा मंत्र का 108 वार बहुती सच्चे मन से स्रदभाब से जाप करें जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिय चल लगी हैं समस्त परिश पान शनिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैशनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद